हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं JNU M.A Sanskrit entrance cut off list के बारे में, ठीक है। इस बार जो 2022 में एंट्रेंस हुआ था उसकी कट ऑफ लिस्ट कितनी गई है, आ गई हो, आप अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा तो देख लीजिए। जो लोग नेक्स्ट की तैयारी कर रहे हैं वो इस बेस पे तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि देखो मेरिट जो होता है वो बहुत ज़्यादा जाता है, ठीक है। पहले जो होता था आ, क्या कहते हैं, सभी यूनिवर्सिटी अपना अलग अलग एंट्रेंस करवाती थी, परंतु इस बार क्या हुआ है कि सबका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कर टेस्ट कर दिया गया, जहाँ पे आपको फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट में आपका सब्जेक्ट, फर्स्ट पार्ट में आपको रीजनिंग टाइप के क्वेश्चन सारे मैथमेटिक्स वैथमेटिक्स जो है उसका सिलेबस होता है। तो जो जेएनयू में इस बार पेपर हुआ था उसका क्या था, सिर्फ पचहत्तर, जो पचहत्तर क्वेश्चन माने थे, पच्चीस क्वेश्चन नहीं माने थे, क्योंकि एकाएक सारी चीज़ें हुई थी, तो इसलिए फर्स्ट पार्ट को हटा दिया गया था। सेकंड पार्ट मान था जो आपका सब्जेक्ट का था, तो ठीक है। कट ऑफ लिस्ट आ गई, देखते हैं M A Sanskrit S A N M की कट ऑफ कितनी गई। अगर हम जनरल की बात करें तो देख सकते हैं जनरल की चौहत्तर पॉइंट छः छः गई है, ठीक है, चौहत्तर पॉइंट छः छः जनरल की गई है, जहाँ पे आपको चौबीस या पच्चीस एडमिशन क्या कहते हैं रैंक तक के बच्चों का एडमिशन हुआ है, ठीक है। सीट जो होती है वो पिछले साल जो थी वो चौंसठ सीट थी, जिसमें बीस पच्चीस जो होता है जनरल की सीट होती है। तो यहाँ पे दिया गया है जो चौहत्तर पॉइंट छाछठ जो गया है जनरल का, ठीक है। जनरल की कट ऑफ कितनी गई है, चौहत्तर पॉइंट छाछठ, जो पच्चीस बच्चों पच्चीस रैंक तक के बच्चों का एडमिशन हुआ है इसमें, ठीक है, जनरल में। और एससी की बात करें तो एससी के गई है अड़तालीस पॉइंट छाछठ, ठीक है। एससी की जो कट ऑफ गई है दो हज़ार बाईस में वो गई है अड़तालीस, फोर्टी एट पॉइंट सिक्स, ठीक, यानी कि दस रैंक तक के बच्चों का एडमिशन हो गया है, क्योंकि एससी की जो सीट होती है वो दस ही होती है, ठीक है। तो शुरू के जो दस रैंकर होंगे उनके एडमिशन होने का चांस ज़्यादा है। और कुछ क्राइटेरिया जो इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया जो फॉलो करता है उसमें जो जो आ रहे होंगे उनका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। कुछ दिनों में आप लोगों का अभी तो जो ऑफर लेटर ऑफर जिनका हुआ होगा वो आराम से आ गया होगा ऑफर लेटर। वहाँ पर आप सबसे पहले पे फीस करके आ रहा होगा, आप जो ऑनलाइन खोलेंगे पोर्टल, यहाँ पर आपका रिजल्ट आया कल, ठीक है, तो जो लोगों का, तो वहाँ पे देखेंगे तो वहाँ पर पे फीस करके, वहाँ पे फीस तुरंत करके आप क्या कर लीजिएगा, आपको टाइम दिया गया हो करके आप सीट बुक कर लीजिएगा, ठीक है। वरना सेकंड लिस्ट के लिए तो आपको बहुत आ, कम चांस है कि आपका आएगा, क्योंकि शुरू में ही बुक हो जाते हैं, सीट भी कम होती है, इसलिए जल्दी से एडमिशन हो जाती है। इसलिए ध्यान रखना कि पे फीस करके सीट बुक कर लीजिएगा। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट कुछ दिनों बाद, एक कुछ देर बाद अपलोड करने के लिए पोर्टल खुल जाता है, तो आप अपलोड कर सकते हैं बाद में। जो इसका नहीं होगा अंडरटेकिंग डाल दीजिएगा, ठीक है, और बाद में वेरिफिकेशन के समय में आप सारे डॉक्यूमेंट जमा कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एससी की जो कट ऑफ गई है वो चवालीस गई है, ठीक है, चवालीस यहाँ पे S C S T sorry S T की जो है चवालीस गई है, एससी की अड़तालीस गई है, फोर्टी एट, ठीक है। यहाँ पे पाँच का जो कट ऑफ रैंक जो है वो पाँच तक के बच्चों का एडमिशन हुआ वहाँ पे, ठीक है, जिनकी शुरू के जो रहे होंगे एस एस टी में पाँच बच्चे जो जिनके रैंक पाँच तक रहा होगा वो चवालीस गई है यहाँ पे और इनका एडमिशन हो गया होगा। पी डब्ल्यू डी की बात करें, पी डब्ल्यू डी की कट ऑफ गई है छाछठ पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, छाछठ पॉइंट थ्री थ्री कट ऑफ गई है किसकी, पी डब्ल्यू डी की।
और ओबीसी की बात करें यहाँ पे तो ओबीसी के कितना गया है, पचपन गया है, ठीक है। ओबीसी का कितना गया है, पचपन गया है, जहाँ पे बीस बीस बाईस सीट होती है, यहाँ पे चौबीस रैंक के बच्चों तक का एडमिशन ओबीसी में हो जाता है, ठीक है। तो क्योंकि सबको पता है कि यहाँ पे रिजर्वेशन हर जगह मान्य है, तो वहाँ पे जितनी क्राइटेरिया निर्धारित होता है उसके अनुसार एडमिशन दिया जाता है। तो ओबीसी की बात करें जेएनयू में संस्कृत की, तो वहाँ पे पचपन गया है इस बार, ठीक है। पचहत्तर में से पचपन, ये पचहत्तर की ही चल रही है बातें, इसका ध्यान रखना। पचहत्तर में पचहत्तर जो क्वेश्चन आए थे उसमें से ही परसेंटेज बनाया गया, उसके अनुसार ये निकाला गया। तो ये मत सोचिएगा इतना कम कम जा रहा है, वो काफ़ी हो जाता है, क्योंकि बहुत क्या कहते हैं ऑल इंडिया लेवल पे होता है <coughs> एग्ज़ाम, तो वो काफ़ी बड़ा मायने रखता है, मेजर डिफरेंस हो जाता है इन सब में, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस के sixty nine point three three, जहाँ पे दस बारह एडमिशन होते हैं, यहाँ पे पंद्रह रैंक तक के बच्चों के एडमिशन मिला हुआ है। उसमें भी कुछ क्राइटेरिया देखो, कुछ लोगों का जैसे एडमिशन नहीं हो पाता फिर भी वो रैंक के अंदर आ रहे होते हैं, तो उसमें क्या होता है ना कि जैसे डिप्रेशन पॉइंट वॉइंट, जैसे जो पहले तो डिप्रेशन, जब आप प्रोस्पेक्टस पढ़ेंगे तो वहाँ डिप्रेशन पॉइंट मिलता है, पाँच पाँच नंबर, दो दो नंबर, तीन तीन नंबर, मैक्सिमम डिप्रेशन पॉइंट, हाँ जो नहीं डिप्रेशन है एक पॉइंट मिलता है वहाँ पे, ठीक है। जैसे जो लोग अधिक पिछड़े क्षेत्र से आ रहे हैं, जहाँ पे एजुकेशन लेवल थोड़ा कम है, ठीक है, तो वहाँ से उन लोगों को थोड़ा दो दो नंबर, चार चार नंबर, जो अगर ग्रेजुएशन किया है या ट्वेल्थ किया है, टेंथ किया है, तो दो दो चार चार नंबर, मैक्सिमम बारह नंबर तक मिल सकते हैं, और गर्ल को भी मिलते हैं, ठीक है। उनके अनुसार यहाँ पे कितना गया, sixty nine point three three गया है, वो सभी को मिलता है। अगर जिन लोगों को मिला होगा तो हो सकता है परसेंटेज जैसे आपके नंबर से कई, मान लीजिए आपके पचपन क्वेश्चन ठीक है, फिर आपको दस नंबर डिप्रेस हाँ वो पॉइंट मिल गया, तो कितना हो जाता है, मान लो पचपन है तो पैंसठ हो गया, तो इस तरह से बढ़ जाता है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना, जो लोग नेक्स्ट की तैयारी कर रहे हैं अच्छे से तैयारी करिएगा। नेक्स्ट में क्या कहते हैं, आपके पच्चीस नंबर जो फर्स्ट पार्ट का है वो भी जोड़े जाएंगे, और पचहत्तर नंबर का जो आपका सिलेबस है उसका भी जोड़ा जाएगा। अधिकतर चांस यही लग रहा है, ठीक है। तो कट ऑफ अभी कुछ देर पहले ही आई है, ठीक है, तो जो लोगों ने नहीं देखा वो देख लीजिएगा, ठीक है। आशा करता हूँ कि सारी चीज़ें आपको पसंद आई होगी। चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much all of you.